प्यारे वद्यार्थियों सब तो पहला मेरे चैनल ते तो हड़ा बहुत-बहुत स्वागत है जी वद्यार्थियों जिमे के तहानों पता ही है के विपाग बलों बोर्दियां प्रिख्यामा दी डेड़ शिर जारी कर देती गई है जी ते आई दी वीडियो दा विशा भी अपना बोर्दियां प्रिख्यामा देनारी संबंदत है ते ए वीडियो काफी इंपॉर्टन्ट है सवन सारे बच्चे ने इसनों त्याना देखना है क्योंकि जो तानों आंसर शीट मिल दी है जिसते तुसी पेपर करना होंदा है जी उस दा सब तो पहला जो पेज होंदा है वो होंदा है जी एक OMR शीट जो के हर एक बच्चे नों पर नहीं आउनी चाहिए दी है जो भी बोर्दे पेपर दे रहे हान जे कर बच्चे OMR शीट देविच गलती कर दे हान ता उना नों जदो उना दा रिजल्ट आउना होंदा ह उस देविच काफी परशानी होंदी है जी इसलिए आई दी वीडियो नों त्यानना देखना है तांके तुसी सेख सको के जो OMR शीट हो है उसनों किस तरह तुसी असानी नाड़ पार सकते हो बिना गलती किते ते केडियां केडियां इन्फरमेशन OMR शीट देविच तुसी पर निया होंदी हान आज उना वर्या पां सारा डिसकस करांगे जी इस देली तानू 15 मिंट बादू दिते जान देहान जी बोड वलों तांके तुसी OMR शीट नों पार लो पर बच्चे फिर भी कई वर गलती कर देन देहान इसलिए आई दी वीडियो नों त्यानना देखन तांके तुसी OMR शीट नों सही सही पर सको ते रिजल्ट वे देता नों किसे भी तरा दी दिक्कादा समना ना करना पवे सुड़ाओ होना अपना एक सैंपल OMR शीट नों पर के देख देयां जी केड़ी केड़ी जानकरी इस दी वीच मंगी गई है ते केड़ी जानकरी आपना किते पर नहीं है जी पहला इस दी आपना जो खब्बे पास से बड़ा उस पेज नों आपना कंप्लीट कर देयां पे उस दिन ता डा केड़ा पेपर है वो पेपर तुसी इस दे लिख देना है जी इस दना मानलो के ता डा साइंस दा पेपर है जी तो तुसी इत्थे की लिख देना है जी साइंस लिख देना है जी उस तो नीचे अपने को है जी प्रिख्यादा देनते मिती तुसी मिती पहला पादनी है प्रिख्याद देन बाद बीच पादना है मानलो के ता डा जो साइंस दा पेपर है वो हुन हो रहा है जी अपने को 2023 देवेच पांज एपरल नो तो तुसी ये थे मिती पादनी है जी पांज एपरल चौथा मिनना 2023 पूरा लिखना है तो पूरा भी लिख सकते हो न बाद लिख देना है जी उस्तो बाद है उत्तर देन्दा मादियम के बच्चया ने जो साइंस विशा है वो पंजाबी विच रख्या तो पंजाबी लिखने जेकर बच्चया ने साइंस विशा इंग्लिश विच लिख्या है तो इंग्लिश लिखने तो इंग्लिश लिखन तानू साइड ते एक जो clip नजर आ रहा है जी clip दे वेच देखो तानू नजर आ रहा है कि जो science विशेदा paper है question paper है question paper दे right side दे उपर corner दे वेच code लिखिया होंदा है ओ code तुसे यथे लिख देना है जी मैं के तानू इथे नजर आ रहा है science विशेदा वैसे code अपने को हुंदा है 05 उत्थे देखो अपने को 05 लिख्या है ते slash पाके code केड़ा code है paper दा क्योंकि तेनो code हो सकते हैं A, B, C ते उत्थे देखो A लिख्या है तो तुसी A लिख देना है बाकी जड़ा भी तानू तो अडे question paper दे उपर code लिख्या होएगा ते आओ हुन अगली जान करी देख दिया अगली जे पहला तुसी इसनू अच्छी तरह नोट कर लो केड़े खाने वेच किस जगा ते अपन की पर ना है ते आनू लग जा हो गया पता ते आओ हुन अपके देख दिया अगली आपने को है जी next किसे स्रीरेक अपंगता तो प्रवावित हो ता समंदत खाने वेच टिक दा निशान लाओ जेकर तुसी किसे भी जेकर बच्चा कोई स्रीरेक अपंगता है किसे वेच जा जिस दे नीचे लिख्या भी होया केडिया केडिया स्रीरेक अपंगता महां नेते देखो B, D, H, S, C सारे नीचे मीनिक लिखे होया जी बीदा मतब ब्लाइंड नेतर ही नहीं है तो उसने इसनों टेक कर देणा है जेकर बच्चे देख कोई भी अपंगता नहीं है बच्चा बिलकुल सही है ता उसने इस जगा ते अपने कोई टेक नहीं करना है जी तो नीचे की है कि लेखक उपलब्द करवाया गया है जेकर बच्चे दी कोई अपंगता है फिजिकली हैंडिकैप है ता कि उसने कोई अपने लेखक कोई लेखक दा मतब हुनता है लिखारी कि उसने लिखन वाला कोई नाल अपने बंदा बिठाया है जा नहीं है तो जेकर किसे तरह दी को राइट साइड ते जो आपां परनेहान खाने बगारा उस देवेच जो ओम आप शीर देवेच ता एक खाने देवेच एक एक अखर लिखना है ते जेकर नाम दे दो पाग हान ता दूआद पाग हान देवेच आपां खाली जगा शड़नी हुंती है जिसतरा मानलो के बच्च अपां एक खाना खाली शड़ना हुंता है जी जदो नाम दे दो पाग होन ते इसनों तूसी त्याणना पढ़ना है जदो ओम इर शीर देवेच तो नहीं है जी नेक्स्ट अपने को है जी देखो जो नीचे है ओह है जी अपने को नकल के स्ट इस रिपोर्ट यूम सी के इस दे विदि तुस्हय कुछ भी नहीं परना है? इस दे विदि तुसहें खाली शार देना है? इस विदि कुछ भी तुस्हीं नहीं लिखना है? यह दफ़तरी पर जोग लही है जिए अपने को सारा कुछ इस विच जो दफ्तरी पर जो वाले हन स्टाफ ओ सावा कुछ अपने को पढ़नेगे ते आओ होना आपां देख दिया कि OMR शीट मूँ आपां किस तरह पढ़ना है सब तो पहला देखो इस तरफ जो अपने को है पहला है अपने को रोल नंबर बच्चे ने की करना है जो भी बच्चे दा रोल नंबर एडमिट कार दे उपर लिख्या होया है उसने पहला अपना रोल नंबर इते लिख देना है जिस तरह मान लो कि बच्चे दा रोल नंबर है 1023145678 इस तरह एप बच्चे दा रोल नंबर है तो तो होन उसने की करना है जिस तरह पहले खाणे वेच बान लिखया है ते पहले खाणे दे नीचे देखो एक तो लेके जीरो तक ये दास नमबर लिखे होए हैं दास आंक लिखे होए हैं जोड़ा भी नमबर आंक उपर पर रहा है उस आंक नूँ उस नीचे उसने की करना है उसनों डार कर देना है जी देखो वान दे नीचे अपना वान नूँ डार कर देना है इस तरह परना चोटा जा पाएं तेक डार कर देने हैं, फिर 0 दे नीचे देखो जिरो देखो जिरो इत्यार है, 0 दे नीचे 0 नुदार कर देना है, 2 दे नीचे 2 नुदार कर देना है, 3 दे नीचे 3 नुदार कर देना है, फिर 1 दे नीचे 1 नुदार कर देना है, 4 दे नीचे 4 नुदार कर देना है, 5 दे नीच छहनुं डार का देना है रर्णा सदे नीचे सथ नुattend डार का देना है अर्णा पहला तुसीं हो यह इस चैनल आई यह चोटे डा लड़ा थे बाद विक्त रहीं जो नंबर कहले कर दे होच दो पूर इस तरह डार्क कर देना है गैस त्य तार Tous कि इस दे विच तुसरी जो pen है वो ball pen ही use करना है gel pen use नहीं करना है जी यह देखो जी हुआ हम सारे ही जो circles हान उन्हानों डार कर देता है जी इस तरह ता डैरोल नमबर वाला जो box है वो complete हो जाएगा next है जी प्रिख्यार्थी दा नाम नाम हुआ देखो ते आना कि आपां किस तरह लिखना है प्रिख्यार्थी दा नाम वड़े अखरां वेच capital letters दे विच लिखना है तो उसी यह थे short letter use नहीं करने हैं जिस तरह किता नमबर पहले हम दस्ते हैं मानलो बच्चे दा नाम है जी बलबीर सिंग पहले खानने वेच B, फिर A, L, फिर B, I, R बलबीर यह अपने नाम दा पहला पाग है बलबीर अपने को बन गया है होन आपां एक जो खानना है वो खाली शर्दन है ते फिर जो नाम दा दूसरा पाग है सिंग वो अपां इस तरह गलगा दने है S, I, N, G, H ते वेच A वाला जो खानना है वो आपां किया दना है, खाली शर्दना है इस तरह A अपने को नाम दे दो पाग बन गए हैं जी पहला पाग अपने को बलबीर ते दूसरा पाग अपने को सिंग ते होन देखो B जो पहला बॉक्स है उस दे नीचे अपां B देखना है, B किते है ते अपां पहला उसनों छोटा या डार्क करना है, पूरा डार्क पहला नहीं करना है जिते जिते तुसी नी डार्क करना है, पहला या निशानी लगा लो इस दे विच B नूँ डार्क करना है इस दे विच A नूँ डार्क करना है अगले दे विच देखो L देखो इस दे नीचे L थोड़ा नीचे है इसलिए मैं नीचे नहीं कर रहा है दूसरी ते ल ते कर देना है थोड़ा डार्क कर देना है तांके फिर देखो फिर B आगे अपन उसनों डार्क करी जाना है इस लाइन देवेच आपां जी नों डार्क करना है इस लाइन देवेच आपां एच नों डार्क करना है तो पहला तुसी इस तरह हलके जो डॉट लगाने हैं तांके तानों आइडिया हो जबे केड़े केड़े तुसी जो सर्कल है नों डार्क करना है उस alphabet दे according इसनों तुसी एक जे करता नों को दिक्कत आ रही है तो तुसी scale रखके भी सिद्धा line दे वेचे चेक कर सकते हो जिद्धा L बारी line है तो इस जगा तुसी scale रखना है scale रखके जित्थे अपने को L ला गया तो उस L ते तुसी हलका जा डॉट लगा देना है कि तुसी इसनों बार वेचे डार करना है जी तो आहो न आपां next information देख दिया जी केड़ी आपां पर नहीं है जी next है जी अपने को question paper दा code जो के तानों screen ते जिस तरह नजर आ रहे है कि question paper दा आपानों code के डा नजर आ रहे है इते लिख है जीरो पांज स्लैश ए इसका मतलब है कि अपने को जो question paper प्रशन पत्तर दा जो code है ओ ए है तो तुसी इन वे थेकी करना है इस तरह डार करना है जो तुसी question paper दे जो तानों मिलेगा ए तुसी पाग ओदों ही पार सकते हो जो त तुसी देख सकते हो जो तो अड़ा admit card है admit card है जो रोल नमबर है उस रोल नमबर दे उपर जो भी ताड़ा admit card दे उपर ताड़ा center number लिख्या होएगा center code के इंदर code वो तुसी पार देना है मैं इते example लिएना है कि मानलो इते लिख्या है अपने को एक दो जीरो चार पांज इस तरह center code है एक दे नीचे आपां एक नू डार कर दना है दो दे नीचे दो नू डार कर दना है जीरो दे नीचे जीरो नू डार कर दना है पहला तो सींगी करना है पूरा dark नहीं करना जस्ट छोटे छोटे डार करने हैं तांके तुसी चेक कर लो एक बार कि कोई गलतत नह हो रहा जेकर बिल्कुल सारे सही हान एक दे नीचे एक इस तरह फेसरों आपा पूरा डार का दरा है सारे नो जी नेक्स्ट अपने को है जी सब्जेक्ट कोड जिस तरह तरह नो दस है कि जो तरह विशा केड़ा है साइस दा अपने पार रहे हैं, science दा विशा कोड, जो ताड विशा कोड, एंट शिप मिल दी है, जैन ताड़ेको, जो role number है, ताड़ेको, उस role number दे विच भी जो भी ताड़ेको, paper लिखे होया हैं, विशा लिखे हों हैं, अला थाड़ा सभ्यक्ट कोड भी लिख्या होए है जिस तरह इसससरा साइस दे विच्छ दे लिखिया होंदा है 10th class दे 0, 5 तो ए थे तुस् Tracy 0, 5 पर दढ़ दना है 0 दे नीचे 0 नूदार्क कर दना है तो 5 दे नीचे तुसी नूदार्क कर दना है तो आओ हूँ अग्ये देख दें आपका केड़ी केड़ी information पर सकते हैं नेक्स्ट अपने को लो नेक्स्ट अपने को है इस्टोन ए भी काफी important है ए तुसी याद रख लेना है कि ए वाला जो अपने को लिख्या होंदा है ए है जी लड़ी number जा serial number ए शीट दा serial number है ए ता डेको की है जी शीट दा serial number है जी ये जोड़ता नो शीट मिली होई है पेपर करने ए इस दा की है जी serial number है ए तुसी किते परना है ए तुसी परना है जदो ता डेकोड attendance sheet होंदी है attendance sheet दे वेच ये बड़ा जो sheet दा serial number है वो तुसी पर ना होंदा है नाल ये अपना code पर ना होंदा है जिस तरह ता नो जो paper दा code है वो ए मिले है तो तुसी उत्थे code ते जितों serial attendance sheet आएगी तो ये serial number लिखना है उस दे नीचे code होंदा है तो उस तो बाद विच नीचे तुसी student अपने signature करने होंदे हैं उस दे उपर तुसी इस sheet number ते नाल ता डा जो code है पेपर दा code है ए बी सी वो तुसी पर ना होंदा है जी उस तो बाद इस दे विच invidilator दे sign होंदे हैं जी इस विच तुसी sign नहीं करने हैं student next अपने को है जी roll number roll number देखो की लिखा है roll number शब्दा दे वेच होंदे बच्चे दा रमानलो के roll number अपने को सी एक जीरो दो तेन चार पांज छे साथ आठ इस तरह अपने को दस अंका दा roll number है बच्चे दा अपने को ते पहला देखो अपने को एक है एथे तुसी लिख देना जी एक फिर अगे जीरो है फिर अगे लिखना शिफर जीरो दा मतलो शिफर फिर अगे दो इस तरह तुसी की करना है जो roll number लिख देना है शब्दा देविच अगे पांज आ गया फिर अपने को छे साथ आठ जो भी बच्चे दा roll number होएगा last विच फिर अपने को एक है इस तरह ए बच्चे दा जो भी roll number है उसने इस तरह उसनों की करना है शब्दा देविच लिख देना है जी नेक प्रिख्यार्थी मतलब बच्चा जो आप है बच्चे ने अपने सिगनेचर कर देने हैं जो भी मालो बच्चे देना बलवीर सिंग है तो बच्चे ने की करना है इस जगह ते अपने इस तरह बलवीर सिंग इस तरह उसने साइन का देने हैं इस जगा मानलोफादर दा नेम लिखना है कुलवीर सिंग तो उसने इस जगा लग दिना है सर दार कुलवीर सिंग होंसोनर आओ नेक्स देखते हैं जी अपने को सेकेंड जो शीट हूँदी है वो sheet भी same एसे तरापा पर नहीं होंदी है उस sheet दे विच एक जगा लिखिया होंदा है अपने को प्रिख्या एस विच मैं तानो second sheet नहीं दखा रहे हैं क्योंकि second sheet दे विच भी जो information है वो same पहले वाली पर नहीं होंदी है एक उस दे विच लिखिया होंदा है अपने को जो option होंदी है उस विच लिखिया होंदा है प्रिख्या प्रिख्या दे अगे खाली जगा होंदी है उस खाली जगा दे विच तुसी की पर नहीं होंदा है जी उस विच पर नहीं होंदा है इस दा जो सैकिन पेज है बैक साइड ते उस जगह एक आप्शन हो दी है प्रिख्या केड़ी है तो उत्ते लिखना है स्लाना बोर्ड प्रिख्या ते बाकी जो सारी आप्शन हान वो पहले पेज बाड़िया हान इसलिए मैं वो पेज नो नहीं पार रहा जी मैं देती है जो ता नो समझ लगे होईगी जेकर वीडियो ता नो अच्छी लगी है ते इसनो लाइक करते शेयर जूर कर देना मेरे चैनल नो सबस्क्राइब कर देना ते बैल लाइक करनों भी जूर पैस कर देना तानवात